So hey guys, first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो गाइस यहाँ पे देखिए जैक बोर्ड जो है मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस का जो रिजल्ट है इसे माह जारी करने वाला है। एंड कॉमर्स और आर्ट्स का भी कब जारी होगा आप लोग जानोगे इस वीडियो में। एंड गाइस यहाँ पे डेट बताया गया, सो वीडियो को पूरा देखना क्योंकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप लोग जानोगे आप लोग का रिजल्ट कब तक आ सकता है, रिजल्ट कैसे आएगा, मतलब रिजल्ट कैसे बन करके आएगा एंड क्या चीज़ें आप लोग सब जानोगे वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर लेना ताकि जैसे ही मतलब रिजल्ट का कोई भी डेट या फिर कैसे चेक करनी है, किधर से चेक करनी है, ये सारी चीज़ें बतलाऊंगा चैनल पर। तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना गाइस, ताकि आपके और फ्रेंड्स के पास ये वीडियो पहुँच पाए, ठीक है। यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है जैक मैट्रिक व इंटरमीडिएट साइंस का रिजल्ट इसी माह, मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जैक जो है मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस यानी कि मैट्रिक और इंटर यानी कि ट्वेल्थ का साइंस का जो रिजल्ट है इस माह जारी कर देगा। यहाँ पे देखिए बोला जा राज्य में मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस को साइंस की कॉपियों का मूल्यांकन जो है पूरा कर लिया गया, यानी कि यहाँ पे साइंस का कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया गया है, उसके साथ टेंथ का भी कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया गया है। मैट्रिक व आईएससी का रिजल्ट इस माह के अंत तक जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। मतलब बोला जा रहा है कि मैट्रिक व आईएससी का रिजल्ट इसी माह तक के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद जो है इंटरमीडिएट आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट जारी होगा, मतलब पहले साइंस का जारी होगा, ठीक है, उसके बाद आर्ट्स और कॉमर्स का जारी होगा। टेंथ का और ट्वेल्थ साइंस का एक साथ या एक दो दिन, पाँच छः दिन, मतलब थोड़ा सा गैप लेकर के जारी किया जाएगा। मैट्रिक का पहले आएगा, देखो मैट्रिक का फर्स्ट में आ जाएगा, फिर ट्वेल्थ में साइंस का पहले आएगा, फिर कॉमर्स का आएगा, फिर थर्ड में जो है आर्ट्स का आएगा, ठीक है। इस टाइप से आप लोग का रिजल्ट आएगा, पहले मैट्रिक का, फिर उसके पाँच दिन लगभग गैप दे करके या फिर कुछ दिन गैप दे करके ट्वेल्थ में साइंस का आ जाएगा, फिर कुछ दिन गैप दे करके कॉमर्स का आ जाएगा, फिर कुछ दिन गैप दे करके आर्ट्स का आ जाएगा, ठीक है। देखिए रिजल्ट दोनों टर्म के प्राप्तांक प्राप्तांक के आधार पर जारी किए जाएंगे। मतलब बोला जा रहा है कि रिजल्ट जो आप लोग का, आप लोगों आप लोगों को पता है कि टर्म वन और टर्म टू आप लोगों ने दिया है, इन दोनों को जोड़ करके जो है आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। स्कूल कॉलेज को दोनों टर्म का अंक भेजा जाएगा, मतलब बोला जा रहा है स्कूल को भी जो है आप लोग का दोनों टर्म के अंक को भेजा जाएगा, यानी कि आप लोग जो भी स्कोर करोगे, जो भी आप लोग का मार्क्स रहेगा वो आपके स्कूल में भी जाएगा, ठीक है। परीक्षार्थी अपने स्कूल में दोनों टर्म के अंक की अंक की यहाँ पे देख सकते हो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि परीक्षार्थी जो अपने स्कूल में दोनों स्कूल और कॉलेज जो है दोनों टर्म के अंक की जानकारी प्राप्त कर सके। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप लोग का कितना अंक आपका आया हुआ है फर्स्ट टर्म में या फिर सेकेंड टर्म में, वो जो है आप जो है अपने स्कूल में जा कर के पता कर सकते हो। कॉमर्स और आर्ट्स का जो रिजल्ट है दस जुलाई तक जारी होने की संभावना है। और यहाँ पे बोला जा रहा है कॉमर्स और आर्ट्स का जो रिजल्ट है गाइस वो दस जुलाई तक जारी होने की संभावना है। और यहाँ पे देखिए कॉमर्स और आर्ट्स के मूल्य कॉपियों का मूल्यांकन जो है पंद्रह जून तक पूरा हो जाएगा। और यहाँ पे बोला जा रहा है कॉमर्स और आर्ट्स का जो कॉपियों का मूल्यांकन है गाइस वो पंद्रह जून तक पूरा कर लिया जाएगा, ठीक है। और टेंथ और ट्वेल्थ का जो रिजल्ट, मतलब टेंथ का और ट्वेल्थ साइंस का जो रिजल्ट है वो जून के लास्ट लास्ट तक में जारी किया जाएगा, ठीक है। वैसे कोई यहाँ पे डेट नहीं बताया गया है, बट हाँ आप लोग का रिजल्ट जो है जून के लास्ट लास्ट तक जारी किया जा किए जाने की संभावना है। बट देखो कब तक आता है भी पता उतना कोई कंफर्म नहीं है। बहुत ज़्यादा बोला जा रहा है कि दस से पंद्रह जुलाई सॉरी जून के बीच में जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। आ, तो लेकिन मुझे नहीं लगता है गाइस कि मैं अपना ओपिनियन दूँ तो मुझे नहीं लगता दस से कि पंद्रह जून के बीच में आप लोग का रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि आप लोग का result I think last last तक में जारी किया जाएगा, ठीक है। और देखते हैं, वैसे लास्ट लास्ट से बोले तो बीस से पच्चीस तारीख तक में आप लोग का रिजल्ट आने की चांसेस रहेगा। जैसे ही कोई भी अपडेट आता है गाइस मैं आप लोग को बतला दूंगा, ठीक है। तो आप लोग के लिए काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है गाइस कि आप लोग का मैट्रिक और इंटर का साइंस का कॉपी का मूल्यांकन पूरा कर लिया है और रिजल्ट बनने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है और रिजल्ट काफ़ी जल्दी में आने के चांसेस है। पंद्रह से बीस पंद्रह से बीस जून के बीच में आ ही जाना चाहिए गाइस, ठीक है। देखते हैं कब आता है, आप लोग को डेट पता चल जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों ने आर्ट्स और कॉमर्स का भी देख लिया, आर्ट्स का जो है और कॉमर्स का जो है दस जुलाई तक में जारी होने की संभावना है, ठीक है। तो तब तक के लिए आप लोग वेट कीजिए, आप लोग का रिजल्ट बहुत ही जल्द आ जाएगा। जैसे ही आता है मैं आप लोग कंफर्म कर दूंगा डेट्स वगैरह जो भी आएंगे, ठीक है। और रिजल्ट कैसे चेक करना है मैं बता दूंगा, रिजल्ट ऑनलाइन आएगा या फिर और ऑफलाइन आएगा। मतलब ऑनलाइन बोले तो आप लोग जैसे कि जैक Official Website से जाकर रिजल्ट चेक करोगे, या फिर ऑफलाइन आएगा तो फिर आप लोग को स्कूल कॉलेज से अपना रिजल्ट लेना होगा, फिर ऑनलाइन आप लोग को शो नहीं किया जाएगा, ठीक है। इस तरह से भी हो सकता है। तो कैसे आप लोग रिजल्ट देखोगे देखोगे वो सारी चीज़ें आप लोग मैं बतला दूंगा, ठीक है। चलो यार मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video guys.